Hello friends, welcome to the another episode of the medical Adda, जहां पे हम अनबॉक्स करते हैं मैजेस्टिक मेडिकल वर्ल्ड को। दोस्तों, कैनुला लगाने की टेक्निक का कंप्लीट वीडियो आपने हमारे चैनल पे प्रीवियसली देखा है। आपके बहुत से कमेंट्स मुझे मिले थे कि कैनुला लगाने के बाद में कैनुला रिमूव करने की सेफ टेक्निक के बारे में भी बताइए। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने वादा किया था कि उस वीडियो पे 3000 अगर व्यूज़ मिलेंगे तो उसके बाद में मैं ये वाला वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तो आज की वीडियो मैं आपके लिए स्पेशली लेके आया हूँ। इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैनुला कैसे रिमूव किया जाता है। दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से कि एक कैनुला लगा हुआ रहता है और हमें एक डिज़ायर्ड मेडिसिन हम उसमें एडमिनिस्टर करते हैं और आफ्टर the complete medication, चाहे वो एक दिन दो दिन का मेडिकेशन का ड्यूरेशन हो या फिर 3 से 4 दिन के बाद में जब कैनुला की जो साइट है उस पर इन्फ्लामेशन हो या फेलबाइटिस जैसा हमें महसूस हो, उस समय हमें कैनुला को रिमूव कर देना होता है। अब कैनुला रिमूव करने के दौरान कुछ बातों का भी हमें ध्यान रखना होता है। जैसे कि दोस्तों, कुछ पेशेंट्स में बहुत ज़्यादा हेयर ग्रोथ होती है, उस कंडीशन में हमने जो ये टेगाडर्म चिपकाया हुआ है उस टेगाडर्म को निकालने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। इसके अलावा बहुत से सेटअप्स में टेगाडर्म नहीं होता है तो माइक्रोपोर्स होती है या कुछ में तो डायनाप्लास्ट को भी यूज करते हैं। उस समय डायनाप्लास्ट को रिमूव करने में बहुत ज़्यादा पेन होता है पेशेंट को, तो उसके लिए भी स्पेशल टेक्निक है। तो वीडियो में बने रहिए दोस्तों, उसके बारे में भी कंप्लीट बात करने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो कैनुला रिमूव करने की प्रोसेस में पहला पॉइंट है प्रॉपर ग्लविंग। जी हाँ दोस्तों, अच्छे अपने साइज के एक ग्लव्स का पेयर हमें पहन लेना होता है। सेकंड पॉइंट होता है हमें एक ड्राई कॉटन या कॉटन पैड की व्यवस्था करनी है जो कि स्टेराइल हो। और यहीं से हमारा तीसरा स्पेशल पॉइंट निकल के आता है कि हमें कभी भी जो वेट कॉटन है, चाहे वो सैनिटाइज़र का हो या फिर NS का हो, वो डायरेक्टली हमें कैनुला रिमूविंग की साइट पे अप्लाई नहीं करना है। इससे दोस्तों ब्लीडिंग होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। इसीलिए हमेशा से ही कैनुला रिमूव करने के बाद में साइट के ऊपर में ड्राई कॉटन या फिर पैड अप्लाई करना चाहिए। तो आप देख पा रहे हो वीडियो में स्लोली स्लोली इसको मैं रिमूव कर रहा हूँ। दोस्तों, यहाँ पे जो हेयर की जो अलाइनमेंट होता है हमारी स्किन पे, जो पेशेंट की स्किन होती है उसमें हेयर्स का जो अलाइनमेंट होता है उसी के अकॉर्डिंग हमें टेगाडर्म को खींचना है। उसी जिस साइड में हमारे हेयर्स ग्रोथ हो रहे हैं और जिस साइड में वो चिपके हुए हैं उसी की साइड से हमें लेके आना है। अगेंस्ट में अगर हम खींचेंगे इस डायनाप्लास्ट को तो पेशेंट के हेयर्स जरूर टूटेंगे। जैसे वैक्सिंग करते हैं उसी प्रकार से बहुत सारे बाल वहाँ से निकल जाएंगे और पेशेंट को बहुत तेज़ पेन होगा। और इसी के साथ में चौथा पॉइंट ये होता है दोस्तों कि पेशेंट को हमेशा हमें बोल देना चाहिए कि जो साइट पे हम वर्क कर रहे हैं कैनुला रिमूव करने के साइट में, वहाँ पे वो ना देखे, वो अपने नज़रों को या उसका माइंड डिस्ट्रैक्शन करने के लिए हमें उससे बात करनी चाहिए, उनकी तबीयत के बारे में पूछना चाहिए कि आपको कैसा फील हो रहा है।
क्या आपकी तबीयत में कोई सुधार आपको लग रहा है, और इन्हीं बातों बातों में हमें कैनुला रिमूव कर देना चाहिए। पांचवा पॉइंट है दोस्तों, हमें जो भी कैनुला हमने रिमूव किया है उसके साथ में जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स हमें मिले हैं उनको प्रॉपरली डिस्कार्ड करने के लिए हमेशा हमारे पास में एक किडनी ट्रे ज़रूर होनी चाहिए। और जब ये सारा प्रोसीजर कंप्लीट हो जाए उसके बाद में ड्राई कॉटन या फिर पैड को अप्लाई करके इस प्रकार से हम उसको माइक्रोपोर से चिपका देते हैं और हम पेशेंट को ही बोल सकते हैं कि थोड़ी हेल्प कीजिए और इस प्रेशर पॉइंट को 1 से 2 मिनट तक प्रेस करके रखिए ताकि जो एक्टिव ब्लीडिंग अगर हो रही है तो वो ना हो। और इसके बाद में जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स है, कैनुला का जो पार्ट हमने निकाला है उसको प्रॉपरली डिस्कार्ड कर देंगे बायोमेडिकल वेस्ट। तो एक बार फिर से सारे स्टेप्स को अच्छे से हम याद कर लेते हैं कि हमें प्रॉपर ग्लविंग पहननी है, अपना बैरियर nursing को हमें यूज करना है, साथ ही साथ हमें एक ड्राई कॉटन पैड या कॉटन का स्वैब लेना है। कभी भी वेट वाला सैनिटाइजर से भिगा हुआ स्वैब को डायरेक्ट हम कैनुला रिमूविंग की साइड पे अप्लाई नहीं करना है। और इसके अलावा जो कैनुला का पार्ट हम रिमूव करेंगे उसको प्रॉपरली डिस्कार्ड करना होता है। और जिन पेशेंटों के बहुत ज़्यादा हेयर ग्रोथ होती है उनके लिए भी हमें स्पेशली स्लोली स्लोली इसको रिमूव करना होता है। और हाँ दोस्तों, डायनाप्लास्ट लगे हुए कैनुला को जब हम रिमूव करते हैं तो फिर वहाँ पे डायनाप्लास्ट का जो गम होता है, एडेसिव होता है, वो वहीं पे लगा हुआ रह जाता है। तो उसके लिए हमें पेशेंट को इंस्ट्रक्ट करना है कि घर जाने के बाद में इसको गर्म पानी से अच्छे से वॉश करेंगे तो ये निकल जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को भी उतना ही प्यार दीजिए जितना आपने iv cannula लगाने की टेक्निक वाले वीडियो को प्यार दिया था। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ में शेयर कीजिए, उनको भी पता चले कि मेडिकल वर्ल्ड से रिलेटेड कैसे कैसे वीडियोज़ होते हैं। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.